दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने laptop से किसी को call कैसे करें इस वीडियो में मैं आपको laptop से WhatsApp पर call करना सिखाऊंगा तो वीडियो को end तक जरूर देखेगा तो दोस्तो laptop में आपको सबसे पहले internet connect करा लेना है इसके बाद आपको एक browser open कर लेना है यहाँ पर मैं Chrome browser open कर लेता हूँ अब यहाँ पर आपको search करना है WhatsApp for PC यहाँ पर आप search कर लीजे WhatsApp download इसके बाद आपके सामने सबसे पहला website आया का WhatsApp का download WhatsApp for iOS, Mac and PC तो अब आपको इस पर click कर देना है website में आने के बाद यहाँ पर आपको देखे सबसे उपर download का एक option दिखेगा यहाँ आपको download पर click करना है और आपको WhatsApp download कर लेना है यहाँ देखे WhatsApp download हो चुका है यहाँ से आप downloads में चले जाएए यहाँ देखे WhatsApp installer आ चुका है इसको आप double click करके open कीजिए अब देखे यहाँ पर यह बोला है Microsoft store से डाउनलोड करने को तो यहाँ देखे Microsoft store से यह download भी हो रहा है यहाँ पर मैं इसको cut कर देता हूँ यह देखे यह Microsoft store से डाउनलोड हो रहा है आप चाहे तो इसको direct Microsoft store से install कर सकते हैं यहाँ देखे आपको Windows का icon मिलेगा इस पर क्लिक कीजे यहाँ पर आपको Microsoft Store मिल जागा या फिर आप यहाँ पर सर्च कर लिजे Microsoft Store यह आपके laptop में जरूर होगा तो Microsoft Store में आकर यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है WhatsApp इसको बाद इस पर क्लिक कर लिजे अब देखे यहाँ पर आपको get का option मिलेगा यहाँ पर install भी लिखा हो सकता है इस पर क्लिक कर दीजे और WhatsApp को install कर लिजे तो देखे WhatsApp इंस्टॉल हो गया है अब इसको आप कट कर दीजे अब यहाँ आप फिर से Windows वाला आइकन पर क्लिक कीजे यहाँ पर आपको थोड़ा से scroll करना है यहाँ पर आपको बहुत सारे आप से दिखेंगे इसमें आपको WhatsApp मिल जागा इसको डबल क्लिक करके खीचे और desktop पर लाकर छोड़ दीजे अब देखे WhatsApp आगया इसको आप डबल क्लिक करके open कीजे अब यहाँ पर आपको option मिलेगा get started का इसपर क्लिक कर दीजे फिर यहाँ पर आपको QR code मिलेगा तो आपको अपने WhatsApp से QR code को scan करके अपने WhatsApp को login कर ले रहे अगर आप WhatsApp वेब से calling करने की कोशिज करेंगे तो call नहीं होगा इसी वैसे मैंने आपको app install करने के लिए बताया है तो अभी मैं अपने mobile में आ गया हूँ और मैं अपने mobile से पहले WhatsApp को login कर लेता हूँ मेरे पास WhatsApp बिजनस है कोई से भी WhatsApp हो चाहे WhatsApp बिजनस हो या फिर normal WhatsApp हो उसमें आ जाएए फिर सबसे उपर आपको तीन डॉट दिखेगा उस पर क्लिक कीजे फिर यहाँ एक option मिलेगा link device इस पर क्लिक कर दीजे फिर यहाँ link device पर क्लिक कीजे आप चाहें तो यहाँ पर इसको phone number के जरी भी login कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर मैं QR code से कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखे QR code scan हो गया है और मेरा WhatsApp यहाँ पर login हो गया यहाँ पर देखे लोग इन हो गया है अब WhatsApp में आने के बाद यहाँ पर आपको उस account को select कर लेना है जिसको आप call करना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं my.io वाल account select कर लेता हूँ अब मुझे इसे call करना है तो यहाँ आप देखेंगे सबसे उपर वीडियो कॉल और call दोनों का option मिलेगा आप जो call करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं यहाँ से अगर आपको वीडियो कॉल करना है तो वीडियो कॉल पर क्लिक कीजिए फिर यहाँ आप से बोलेगा कि आप अपने microphone का access दीजे तो यहाँ go to settings पर क्लिक कर दीजे अब आप setting में आ जाएंगे यहाँ पर देखें एक option है allow apps to access microphone इसको आप on कर दीजे अब देखें यहाँ पर यह access मांग रहा है फिर से आप yes पर क्लिक कर दीजे अब यहाँ पर आपको फिर से तो अभी आप देख सकते हैं मेरे mobile में whatsapp से call आ गया है इसको मैं pick up कर लेता हूँ अब आप देख पाएंगे video call pick up हो चुका है मैंने camera को ढख रखा है इस वज़से यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन यहाँ देखें अगर आपको call करना है तो यहाँ phone call पर click कीजिए इसके बाद देखे phone call जाना शुरू हो जायागा यहाँ पर देखें मेरे mobile में phone call भी आ गया है यहाँ पर मैं answer पर click कर देता हूँ अब यहाँ पर देखें phone call हो गया है और यहाँ पर दिखा रहा है कि बादचीच चल लगी है आप चाहे तो इसको यहाँ से mute, unmute भी कर सकते हैं इसमें video call भी कर सकते हैं लोगों को add कर सकते हैं group calling भी कर सकते हैं मलब जैसे आप अपने whatsapp में video call या phone call करते हैं उसी प्रकार से same laptop के जरी भी आप whatsapp पर video call और phone call कर पाएंगे अगर आप इसको cut करना चाहते हैं तो फिर से red button पर click कर दीजे अब आपका call कट हो जाएगा तो अगर आपको video पसंद आई हो video helpful लगा हो तो video को like कीजेगा और अगर आपका कोई भी question है तो comment box में जरूर से पूछ लेजेगा